सबसे पहले आपने लाइन सेगमेंट टूल में जाना है और एक लाइन ड्रा कर लेनी है। इसके बाद स्ट्रोक के ऑप्शन पर क्लिक करें। अगर स्ट्रोक का ऑप्शन नहीं है तो विंडो में जाके सिलेक्ट करना है। आज मैं आपको सिखाऊंगी how to make different arrows, कि डिफरेंट एरोज़ किस तरह से हम बना सकते हैं। अब मैं और लाइन बना रही हूँ, इस पे ये अप्लाई करती हूँ। और आपने सारी शेप्स को सिलेक्ट करते जाना है। इसमें सारी कंडीशंस दी हुई होती हैं। अब ये हो गया, ये कर दिया अब मैंने सिलेक्ट और अब ये सही है। अब देखें मुख्तलिफ़ arrow शेप्स बन गई हैं और अब आप इन्हें कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।